ये देखिए, आ रहा है ना आपके भी मुंह में पानी ये लड्डू देखकर। सेहत और स्वाद अब दोनों मिलेंगे आपको लड्डू के साथ। मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ऐसे स्वाद और सेहत से भरपूर लड्डू जो न सिर्फ आपकी इम्यूनिटी बढ़ाएंगे बल्कि आपकी आंखों की रोशनी बढ़ाएंगे, शरीर की कमजोरी, बीमारी, खांसी, जुकाम सबको दूर रखेंगे। जबरदस्त पावरफुल immunity booster laddu हैं। आप एक रोज खाइए और बीमारियों को दूर रखिए। सिंपल सरल से सामान से जो आपके घर में हमेशा रहता है, ना कोई चाशनी बनानी है, ना कोई मावा चाहिए, और गर्मियों के लिए शक्तिवर्धक लड्डू। तो चलिए शुरू करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं हूं पारुल, CookwithParul में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सुपर हेल्दी सुपर टेस्टी गर्मियों के स्पेशल immunity booster laddu बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैं ले रही हूँ दो कटोरी मखाने, जिन्हें आप इंग्लिश में फॉक्स नट्स भी बोलते हैं या लोटस सीड भी कहा जाता है। मखाने सेहत का खजाना होते हैं क्योंकि ये प्रोटीन रिच तो होते ही हैं, साथ के साथ high in calcium and magnesium, और साथ के साथ इसमें होता है ढेर सारा कैल्शियम, तो हमारी हड्डियों को मजबूत करते हैं, हार्ट और किडनी को मजबूत करते हैं, साथ ही साथ डायरिया में भी ये बहुत फायदा करते हैं। हमेशा से हमारी नानी दादी कहती आई हैं कि मखाने बहुत ही फायदेमंद होते हैं, तो वाकई बहुत फायदेमंद होते हैं। स्पेशली गर्मियों के दिन में आप इनका सेवन इजीली कर सकते हैं। इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं मखाने, ब्लड प्रेशर को भी मेंटेन करते हैं। तो मैं जितनी तारीफ करूं उतनी कम है। तो यहाँ मैंने कटोरी सेट कर ली है, आप भी कोई घर की कटोरी सेट कर लें या कोई कप, और उसी अनुसार आप पूरा मेजरमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ले रही हूं इस कटोरी से दो कटोरी मखाने। अगर मैं वजन से बोलूं तो लगभग 50 ग्राम मखाने हैं। तो सबसे पहले लड्डू बनाने के लिए आप लीजिए एक ग्राइंडिंग जार, और ग्राइंडिंग जार में हम दो कटोरी मखाने डाल देंगे और इसका एक दरदरा सा पाउडर तैयार करेंगे। बहुत ज्यादा लगातार नहीं चलानी है मिक्सी, पल्स पर चलाइए, यानी थोड़ा सा चलाइए रुकिए, थोड़ा चलाइए रुकिए। आज ये लड्डू इतने आसान तरीके से मैं आपको बता रही हूँ कि कोई भी इसको बना सकता है बहुत ही आसानी से। और जहां हम बाजार में इतना पैसा खर्च कर रहे हैं अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, आप ये लड्डू बनाइए और पूरे परिवार को खिलाइए रोज एक। आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट रहेगी, साथ ही साथ आपको रोगों से दूर रखेगा। और ये लीजिए, मैंने मखानों को अभी थोड़ा मोटा मोटा ही पीसा है, ये देख सकते हैं आप, बहुत ही जल्दी सेकंड्स में पिस जाते हैं ये। अब यहाँ पर जो सेकंड चीज मैं ले रही हूँ वो है एक चौथाई कप बादाम, यानी इस कटोरी से आधा कप से थोड़ा कम, उसको हम एक चौथाई बोलते हैं। अगर चम्मच से बोलूं दो ढाई बड़े चम्मच के करीब बादाम होंगे, नंबर से बोलूं तो 35 के करीब बादाम है। बादाम में होता है ढेर सारा protein, omega three, omega six, calcium, magnesium, fibre और जिंक। जिंक जो बहुत ही जरूरी है अभी प्रेजेंट कंडीशन में, हमारे 300 बॉडी के एंजाइम्स को सपोर्ट करता है जिंक। तो जो भी चीजें मैं ले रही हूं उनमें बहुत बढ़िया मात्रा में जिंक है, जिसकी वजह से वो आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करती हैं। तो इसलिए बादाम हमें बहुत ज्यादा नहीं लेने हैं क्योंकि गर्मी है, तो मैं उसी हिसाब से सारी चीजें ले रही हूँ। साथ ही मैं यहाँ ले रही हूँ एक चौथाई कप काजू। काजू में ढेर सारा जिंक होता है और जैसे मैंने बताया कि जिंक अभी बहुत ही जरूरी है, हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम को ही सपोर्ट करता है। दो बड़े चम्मच के करीब काजू को लेना है। बहुत ज्यादा मात्रा में ड्राई फ्रूट्स नहीं लेने हैं, जितना जितना मैं बता रही हूँ आप उसी हिसाब से लें, और बहुत दूसरे ड्राई फ्रूट्स की भी हमें जरूरत नहीं है। साथ ही मैं इसमें यहाँ डाल रही हूँ सेहत का खजाना खरबूजे के बीज यानी मस्क मेलन सीड्स। ये भी आपको बहुत ही इजीली मिल जाएंगे। यहाँ पर जो मैंने खरबूजे के बीज लिए हैं ये भी मैंने एक चौथाई कप लिए हैं। ऐसे मान के चलिए लगभग तीन बड़े चम्मच के करीब मैंने खरबूजे के बीज लिए हैं। खरबूजे के बीज गर्मियों में बहुत ही फायदेमंद होते हैं, हमारी आंखों की रोशनी बढ़ाता है। अब सभी चीजों को हम दरदरा सा पीस लेंगे। थोड़ा सा मिक्सी चलाइए, रुकिए, फिर चलाइए। इस तरीके से आप इसको थोड़ा सा कोर्स पाउडर की फॉर्म में पीस लें। और ये लीजिए, मैंने सभी चीजों को बिल्कुल बढ़िया से पीस लिया है, बिल्कुल ऐसा दरदरा सा। इस लड्डू को बनाने में मेहनत बहुत ही कम है, स्वाद में इतने लाजवाब होते हैं कि सब मांग मांग कर खाएंगे। अब आप गैस पर चढ़ाइए एक कढ़ाई या पैन और इसमें हम डालेंगे लो फ्लेम पर एक बड़ा चम्मच घी। ज्यादा घी की हमें आवश्यकता नहीं है। और घी के पिघलते ही सबसे पहले इसमें हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच काली मिर्ची पाउडर। काली मिर्ची पाउडर में होता है ढेर सारा एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज। यहाँ पर हम डाल देंगे सबसे पहले काली मिर्ची पाउडर। फ्लेम को यहाँ बिल्कुल लो रखेंगे और इस तरह से हल्का सा भून लेंगे। कोई भी चीज जले नहीं, इसलिए फ्लेम को आप यहाँ लो ही रखें। अब इसमें हम डालेंगे हमारा मिक्स पाउडर जो भी हमने तैयार किया था ना, सारा आप इसमें डाल दीजिए। अब सभी चीजों को बढ़िया से लो फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे। इससे लड्डू का स्वाद भी बढ़ जाएगा, साथ ही साथ जो लड्डू की शेल्फ लाइफ है वो भी बढ़ जाएगी। ज्यादा दिन तक आपके ये लड्डू चल जाएंगे। ये लड्डू ऐसे हैं कि आप एक बार बनाकर रख लीजिए, पूरे आप 20-25 दिन तक इसको एंजॉय कर सकते हैं, बल्कि एक महीना जल्दी ये बिल्कुल खराब नहीं होते। मैं इसलिए आपको सारी चीजें बता रही हूँ कि जो भी चीज आप खा रहे हैं उसके अंदर क्या है और उसके क्या फायदे हैं वो आपको पता हो। और अभी के लिए तो ये बहुत ही शक्तिवर्धक लड्डू हैं। घर में बच्चे बड़े सबको आप दे सकते हैं बना करके। बस सुबह गर्म दूध के साथ एक लड्डू दे दीजिए, बहुत फायदा करते हैं। या कभी भी अगर आप खाना खाने के बाद खाना चाहें तब भी खा सकते हैं। बहुत से लोग काढ़ा वगैरह या इम्यूनिटी पाउडर, चाय ऐसी चीजें पी नहीं पाते हैं, तो आप ये लड्डू इजीली खा सकते हैं। अब साथ ही यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ कटोरी नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट, जिसे आप खोपरे का बूरा भी बोलते हैं। सूखा वाला नारियल होता है ना, बस ये वही है। अगर आपके पास ऐसा सूखा वाला नारियल होता है ना, जिसे गोला भी बोलते हैं, अगर ये है तो इसको आप कद्दूकस से कस करके डायरेक्ट आप यूज कर सकते हैं। तो ये हो गया एक कटोरी और ये हो गया आधा कटोरी, डेढ़ कटोरी नारियल का बुरादा। नारियल एक ऐसी चीज है जिसमें होते हैं हेल्दी फैट्स, साथ ही साथ एंटीऑक्सीडेंट्स का भरपूर, मिनरल से भरपूर और हमारे हीमोग्लोबिन को मेंटेन करता है। बहुत सारे फायदों से भरपूर होता है नारियल। स्वाद में तो लाजवाब होता ही है और इससे बने लड्डू तो बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो नारियल भी आप साथ ही डाल दें और उसको भी हम हल्का सा भून लेंगे लो फ्लेम पर। मैं यहाँ पर एक चम्मच घी और यूज कर रही हूँ, थोड़ा सा मुझे ड्राई लग रहा है तो जरा सा घी आप और डाल दें और अच्छे से कर दें मिक्स और थोड़ा इसको हम भून लेंगे।
आजकल बच्चों की ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, पूरा पूरा दिन बच्चे लैपटॉप कंप्यूटर्स पे बैठे रहते हैं, तो ऐसे में आंखों की रोशनी के लिए भी हमें सोचना होता है। तो ये लड्डू आंखों की रोशनी के लिए भी बहुत ही बढ़िया है। और अभी आप देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारा हल्का गुलाबी सा रंग आ गया है, सभी चीजें हल्की भुन गई हैं, अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो बस इस स्टेज पर अब इसमें मैं डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर, और इलायची पाउडर डालकर भी हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। लगभग ऐसा समझ लीजिए आपको सिर्फ तीन चार मिनट ही इसको लो फ्लेम पर भूनना है। और अभी आप देख रहे हैं ना, एकदम बढ़िया इसका कलर दिख रहा है। खाने में तो इतने मस्त लड्डू बनते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट। इस स्टेज पर गैस को कर देंगे हम बंद। मैंने गैस से पैन को उतार लिया है, इसको हल्का सा हम ठंडा होने देंगे। हमारा जो मिक्स है वो हल्का सा ठंडा हो गया है, बहुत ज्यादा ठंडा हमें बिल्कुल नहीं करना है। इसको हल्के गर्म में ही अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कटोरी चीनी का बूरा, जिसे आप देसी खांड भी बोलते हैं। चाहे तो अगर आपके पास ये ना हो घर में तो आप सिंपल चीनी लें, उसको मिक्सी में पीसें और चीनी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं। या फिर आपके पास मिश्री हो तो आप मिश्री का चूरा बना करके उसका फाइन पाउडर बना करके वो भी यूज कर सकते हैं। कुछ भी लिया जा सकता है। तो आप इसे गुड़ से भी बना सकते हैं। गुड़ लीजिए, लो फ्लेम पर थोड़ा सा पिघला लीजिए, उसमें थोड़ा सा घी डालिए और पिघले हुए गुड़ को आप यहाँ पर डाल दीजिए, तो उससे भी आप इसको बना सकते हैं। लेकिन गर्मी के कारण मैं गुड़ का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, यहाँ पर मैं देसी खांड ले रही हूँ, जिसे आप चीनी का बूरा भी बोलते हैं। बहुत ही इजीली किसी भी पंसारी की दुकान पर आपको ये मिल जाएगा। और हल्के गर्म मिक्स में ही चीनी के बूरे को अच्छी तरह कर लीजिए मिक्स। जो आपको सुविधा लगे, जो घर में हो इस वक्त, बाहर ना जाना पड़े, उस तरीके से आप इसको अभी बना सकते हैं। क्योंकि ये जो हमने बूरा लिया है ये हल्के गर्म में डाला है, तो वो थोड़ा सा पिघलेगा, जिससे आप लड्डू को इजीली बांध पाएंगे। और ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से बूरे को मिला लिया और मैंने हल्के से ठंडे यानी गर्म में ही बूरे को डाल दिया था। तो देखिए किस तरीके का ये बंधा बंधा हो गया। देख रहे हैं आप, इजीली आप इससे लड्डू बना सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर थोड़ा भी ये फील हो कि लड्डू बंध नहीं पा रहे हैं तो कोई परेशानी नहीं, थोड़ा सा घी लीजिए, उसको गर्म कर लीजिए, पिघले हुए घी को थोड़ा सा डाल करके आप तब बांध सकते हैं, या फिर हल्के गुनगुने दूध की छींटे लगा करके लड्डू को बांध सकते हैं। तो आपको ना तो कोई चाशनी वगैरह बनाने की जरूरत पड़ेगी, इसीलिए आपके लड्डू तैयार हो जाएंगे। तो बस अब यहाँ पर ये देखिए, मैं आपको बनाकर एक दिखाती हूँ। इसको आप जब कस के बांधेंगे तो ये इजीली बंध जाएगा। ये देखिए, इस तरह हाथ को थोड़ा गोल घुमाते हुए दबाते हुए आप बनाएं, परफेक्ट आपके लड्डू तैयार हो जाएंगे। लग रहे हैं ना एकदम बढ़िया, खाने में तो जबरदस्त टेस्टी, सारे स्वाद आपको इसमें मिलेंगे। गर्मियों के लिए बिल्कुल शक्तिवर्धक इम्युनिटी बूस्टर। तो सभी लड्डू बिल्कुल इसी प्रकार हम तैयार करेंगे। आप सभी लोगों से मेरा निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए, और यहीं पर मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, मस्त एकदम ऐसे लड्डू हैं जिनको आप बोल सकते हैं एकदम स्वाद में मस्त और बीमारी को करेंगे पस्त।
तो ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है हमारे शक्तिवर्धक गर्मियों के स्पेशल immunity booster laddu. जब आप इन्हें एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे, क्योंकि टेस्ट में इतने अच्छे हैं कि यूं ही सब मांग मांग कर खाएंगे। जिन जिन चीजों से मैंने इसको बनाया है बिल्कुल गर्मियों में आप खा सकते हैं। जो मात्रा मैंने ली है गर्मियों के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। आप एक लड्डू रोज सुबह गर्म दूध के साथ लीजिए, बच्चों को भी दीजिए, या फिर आप खाना खाने के बाद भी अपने मुंह मीठा इस सेहतमंद लड्डू से कर सकते हैं। और इस तरह से बना करके आप इसे एक एयर टाइट बॉक्स में लगभग एक महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, लेकिन ये बचेंगे ही नहीं, हफ्ते भर में ही पूरे लड्डू खत्म हो जाएंगे, क्योंकि खाने में बहुत ही बढ़िया है। जरूर बनाएं, मुझे अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स में जरूर बताएं कि आपको ये कैसे लगे। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज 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 लाइक जरूर कीजिए, सभी फैमिली फ्रेंड सोशल साइट्स पर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह अपना प्यार मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी जरूर दें। सभी रेसिपीज की डिटेल्स आप मेरी वेबसाइट CookwithParul.com पर देख सकते हैं। Thank you for watching Cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।